आज सुनिए O Henry की लिखी कहानी क़ैदी। ये एक लोक कथा है। इसका हिंदी अनुवाद किया है सुकेश साहनी जी ने। जीवन के सुख दुख का प्रतिबिंब मनुष्य के मुखड़े पर सदैव तैरता रहता है, लेकिन उसे ढूंढ निकालने की दृष्टि केवल चित्रकार के पास ही होती है। वो भी एक चित्रकार था। उसके बनाए चित्रों में भावना और वास्तविकता का एक अद्भुत सामंजस्य होता था। एक बार उसके मन में आया कि ईसा मसीह का चित्र बनाया जाए। सोचते सोचते एक नया प्रसंग उभर आया। उसके मस्तिष्क में छोटे से ईसा को एक शैतान हंटर मार रहा है, लेकिन ना जाने क्यों ईसा का चित्र बन ही नहीं रहा। चित्रकार की आंखों में ईसा की जो मूर्ति बनी थी, उसका मानव रूप में दर्शन दुर्लभ ही था। बहुत खोजा, मगर वैसा तेजस्वी मुखड़ा उसे कहीं नहीं मिला। एक दिन बाग में टहलते समय उसकी दृष्टि अनाथालय के आठ वर्ष के एक बालक पर पड़ी। बहुत भोला था, ठीक ईसा की ही तरह, सुंदर और निष्पाप। उसने बालक को गोद में उठा लिया और शिक्षक से आदेश लेकर अपने स्टूडियो में ले गया। अपूर्व उत्साह से उसने कुछ ही मिनटों में चित्र बना डाला। चित्र को पूरा कर वो बालक को वापस अनाथालय पहुंचा आया। अब ईसा के साथ शैतान का चित्र बनाने की समस्या उठ खड़ी हुई। वो एक क्रूर चेहरे की खोज में निकल पड़ा। दिन की कौन कहे, महीने बीत गए। शराब खानों, वैश्याओं के मोहल्लों, गुंडों के अड्डों तक की खाक छानी, मगर उसको शैतान कहीं नहीं मिला। चौदह वर्ष पूर्व बनाया गया चित्र अभी तक अधूरा पड़ा हुआ था। अचानक एक दिन जेल से निकलते एक कैदी से उसकी भेंट हुई। सांवला रंग, बड़े हुए बाल, दाढ़ी और विकट हंसी। चित्रकार खुशी से उछल पड़ा। दो बोतल शराब के बदले कैदी को चित्र बन जाने तक रुकने के लिए उसने राजी कर लिया। बड़ी लगन से उसने अपना अधूरा चित्र पूरा किया। ईसा को हंटर से मारने वाले उस शैतान का उसने हूबहू चित्र उतार लिया। कैदी बोला, महाशय, जरा मैं भी देखूं चित्र। चित्र देखते ही उसके माथे पर पसीने की बूंदें उभर आई। वो हकलाते हुए बोला, क्षमा कीजिएगा, आपने मुझे अभी तक पहचाना नहीं। मैं ही आपका ईसा मसीह हूं। चौदह साल पहले आप मुझे अनाथालय से अपने स्टूडियो में लेकर गए थे। मुझे देखकर ही तो आपने ईसा का चित्र बनाया था। जी हाँ, आपकी ही तरह ये वाक्य सुनकर वो कलाकार भी हतप्रभ रह गया। दोस्तों, आप सुन रहे थे O Henry की लिखी कहानी क़ैदी। आपको ये कहानी कैसी लगी, आप हमें कमेंट कर कर बता सकते हैं। और भी कहानियां सुनने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलेंगे एक और कहानी के साथ। धन्यवाद।